अपने आपको इतना ब्यस्त कर लो की चिंता करने का समय ही ना मिले दिक्तरिका चैनल को भी सब्सक्राइबर के ब्ला इके आसे ब्लोड और उसकी पीडिया ब्लो चुका है, उसकी पीडियो पी उसमें आपको मिल जाएगी तो उस वीडेदे दालएगा और उसमें एक सुबिता ये भी होती है कि आप उसके माध्यम से अपना टेस्ट दे सकते हैं आप जो है सब्ता में आपने कितना सीखा इसका मुल्यांकन कर सकते हैं वीकली करेंटेवर का वीडियो जरूर रेखा किजिए और सारे प्रशनों का उत्तर कमेंट बॉक्स में दिया किजिए देखिए पहला प्रशना आज का है कि सबसे तेज 22,000 अंतराष्टी रन बनाने वाले पहले खिलाडी कौन बन गए हैं तो देखिए ये क्रिकेटर आपके हैं विराट कौली ये 22,000 अंतराष्टी रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं देखिए इनसे पहले भी जो है कई लोगों ने 22,000 अंतराष्टी रन बनाया है लेकिन सबसे तेजी से विराट कॉली के नाम से ये रिकार्ड बना है क्योंकि इन्होंने केवल और केवल 462 पारी में अपने इस मुकाम को हासिल किया है देखिए इससे पहले सची इंते नूर्कर ने भी 22,000 रन मनाये थे सबसे तेजी से 22,000 रन अंताराश्टी रन मनाने वाले खिलाडी बने हैं और अब दूसरे हसान पर आपके सची इंते नूर्कर आ गया है और इसके बाद फिर आपका नाम आता है ब्राइन लारा का ठीक है ब्राइन लारा जो ये 511बी पारी में इनोंने अबना बाईस हजार माँ अंताराश्टी रन पूरा किया था और रिखी पून्टि ने पाउससो चौरद्वी पारी में अपना अपना 22,000 अंताराश्टी रन पूरा गया था तो ये एक्स्ट्रा जानकारी है जो दो चीज़ा आप गया रिखनी है वर्तमान में सबसे तेज 22,000 अंतराश्टी रन मनाने वाले खिलाडी कौन बने है विराट कॉली इन्होंने 465 भी पारी में ये किर्थिमान हासिल किया है और इसके बाद भी नमर आपका आता है तेंदुलकर का जिनका रिकार्ड इन्होंने तोड़ा है कितने विराट कॉली ने इन्होंने 493 भी पारी में 22,000 अंतराश्टी रन जो है पूरा किया था दूसरा परशनी की हाल ही में डेविट प्रोप का निधन हो गया ये क्या थे तो दीएक जपके डेविट प्रोपcü हैं ये जो है एक ब्रिटिस अबनेता थे और दीखें ये जो है वेट लिप्टर्स अबने थे और इनकी लमाई दीखें बहुत अच्छी खाची थी चैपुट साथ इंज लंबे थे ये और अपने लंबे कत के कारण इनको एक फिल्म थी उसमें जो है इनको डार्थ वार्डर का किर्दार जो था उसके लिए चुना गया था और कुछ इस प्रकार से नोंने हेलमेट वगर लाया था बलेक डिस्पना था उस फिल्म में तो ये एक्स्टा जनकारी है जो सबसे खास बात रखना है कि एक ब्रिटिस अभनेता थे जिनका नाम था डेविट प्रोप्स ये अब जिस दुनिया में नहीं रहें ठीक है और टीश्रा पुर्शने की नोंबर 2020 में भारत ने किस दिसक के साथ परियावरण और जैवित्ता सन के छेतर में और देखिए भी आली में इस समझोते ग्यापन पर अस्ताक्षर किस ने किया जो भारत के केंदी परेवरण मंत्री है प्रकास जाविट करने और फिल्लैंड की जो परेवरण तथा जलवायू परिवत्तन मंत्री है क्रिश्टा मिको ने और देखिए ये समझोत ग्यापन से जोबका टेक्नोलजी यानिकी प्रद्योकी है वैज्यानी तथा प्रबंधन चमता आये हैं ये मजबूत होंगी और गुर्वत्ता आदान प्रदान तथा पारसवरिक लाप के आधार पर सतत विकास को प्रोसाहित करने के काम को ध्यान में रखते विए आदान सहीत प्राक्रतिक संसाधनों के सतत प्रबंधन जैसे छेद्र जो है इनमें स्रेश्ट ब्यवहारों के आदान प्रदान को प्रोसाहन मिलेगा और जो आपका फिनलेंड से है ये आपका यूरूप मे स्थित है और कैपिटलिस की है हिलसिंकी और प्राइम मिनिस्टर यहांकी है साना मारिन और यहांकी जो प्रेश्डेंट हैंड का नाम है सौली निनिस्तो और करेंशी यहें फिनलैंड की यूरो और यहांकी official language है फिनिस और स्विडिज चौ yrटा प्रशने की अरब-खाडी देश का पहला कोयला अधारित पावर प्लांट किस देश में अस्थापित किया जा रहा है तो दीखे अरब खाटी देश का जो पहला कोईला आधारित पावर प्लांट है ये संयुक्त अरब अमिरात में अस्थापित किया जा रहा है दीखे संयुक्त अरब अमिरात के दुबई के साह सोय में इसको अस्था मेगावाट और इकी जब की ये हयासन क्लीन कोईला पाउर इस्टेशन मनेगा ठीक है तो इस परिविना में प्रतेक 600 मेगावाट की चार एकाईयां मनाई जाएंगी तो 64 का 24 हो जाएगा ठीक है तो 24 सो मेगावाट का आपका यह प्लांट कंप्लिक हो जाएगा तो 600 मेगावाट की चार एकाईयां सापी दोंगी जिनके क्रम से 2020, 2021, 2022 और 2023 में परचालन सुरू होने की उमिद है पांच माई की हाली में किसने 33 प्रगती बैठक की अधिक्स्ता की तो देखिए जो आपका 33 प्रगती बैठक था इसके अधिक्स्ता नरेंद्र मोदीने की देखिए प्रगती का पूरा नाम है प्रो एक्टिव कवर्नेस एंड टाइमली इंप्लिमेंटेशन यानि कि सक्री शासन, संजालन और समयवद क्रियानवन देखिए आज कल एक ट्रेंड चला एक्जामें किसी भी चीज का फुल फॉर्म पुछा जा रहा है ये यतनी भी योजनाय है मोदी सरकार की सबका फुल फॉर्म एक्जाम में पुछा जा जा रहा है तो यहां में प्रगदी की बात कर रहा है प्रगदी का पूरा नाम क्या है प्रो एक्टिव कोवर्नेस और टाइमली इंप्लिमेंटेशन और प्रगदी क्या है ये एक जो है ICT आधारित बहु माडल प्रेटफॉर्म है और इस बैठक में 10 राजियों और केंदर सासित प्रगदीसों से समादीर कुल 1.41 लाग करोड रुपे की परियोड़नाओं की समक्षा की गई और चटों प्रशनी की UBS ने अपनी Global Economic और Market Outlook 2021-22 रिपोर्ट में वित वर्ष 2021 में भारत की वास्तवी GDP कितना रहने का नुमान जताया है तो देखिए UBS जो हैस ने अपने Global Economic और Market Outlook 2021-22 रिपोर्ट में बताया है कि वर्ष 2021 में जो भारत की वास्तवी GDP रहेगी ये रहेगी 10.5% नेगेटिव में ठीक है यानि कि माइनस 10.5% देखिए अपने UBS है इसका ये भी कहना है कि विद्वर्ष 2022 होगा अगला वाला ठीक है तो इसमें भारत की वास्तवी GDP वर्थिदार उभर कर 10% की दर से ग्रोध करेगी और इसके अलामा UBS ने विद्वर्ष 2023 में भारत की GDP को 6.2% की दर से जो है इससी रहने का नुमान जथाया है और साथों प्रशने की हाल ही में किस बैंक ने पॉस्ट टर्मिनल के लिए SMS पे फीचर लांच किया तो देखे जो आपका POS है देखे POS का पुरा नाम है पॉइंट आप सेल ठीक है तो जितने भी मसीन को हम POS मसीन कहते है यानि कि Point Up Sell मसीन कहते है और इसी Point Up Sell Terminal की बात हो रही है तो जितने भी Point Up Sell Terminal है इनके लिए SMS पे फीचर लांच के अभी आली में S-Bank ने देखे आपका दो जो आपका S-Bank है इसने इस नई सुभिधा SMS पे फीचर को सुरू करने के लिए फ्रेंच की बुक्तान सेवा कंपनी World Line के साथ साज़दारी की आली में और जो पे एस बैंक है इसके MD और CEO है प्रसांद कुमार संसापा का है राडा कपूर संसापना सी 2004 में हुई थी इसका मुख्याला आपका महराष्ट के मुंबई में स्थ है और आठों प्रस्ने की रासाइनी की युद का सिकार हुए पीर्टों की याद का दिन किस तिदी को मना गया तो दीके रासाइनी की युद का सिकार हुए पीर्टों की याद का जो मनाया जा रहा है ठीक है तो 2005 से ये continue है और अभी तक चला है तो 30 नमबर को क्या मनाते हैं रासायनिक युद का सिगार वे पेड़तों की याद का दिन नवा प्रशने की फिलिस्तिनी लोगों के साथ एक जुटता का अंतराश्ची दिवस किस्तिती को मनायता है तो देखे फिलिस्तिनी लोगों के साथ एक जुटता का अंतराश्ची दिवस है ये 29 नमबर को मनायता है देखे सेंक्त राश्च के द्वारा हर साल 29 नमबर को जो है इंटरनेशनल डे आप सॉलिटरी विद फिलिस्तीनी पीपूल यानि कि फिलिस्तीनी लोगों के साथ एक जुटता का अंतर राश्टी दिवस के रूपे मनायता है देखे 29 नॉबर 1947 को महासबा यानि कि सेक्ट राश्ट महासबा ने फिलिस्तीन के बिभाजन के प्रस्ताओं को अपनाया था इसलिए 29 नॉबर को ही मनायता है क्या फिलिस्तीनी लोगों के साथ एक जुटता का अंतर राश्टी दिवस और दस्वाँ प्रस्टी की ग्यारवा राश्टी अंगदान दिवस ये कि नेशनल औरगन डोनेशन डे किस दिवस को मनाय गया तो देखे जो आपका ग्यारवा राश्टी अंगदान दिवस है ये 27 नॉबर को मनाय गया देखिए 27 नमबर का जो ये दिन है ये स्वास्त और परिवार कल्यान मंत्रा ले किता है National Organ Tissue Transplant Organization के दोरा आज किया जाता है देखिए जो आपका National Organ Tissue Transplant Organization है इसका मुख्याला है नई दिली में जार्मा प्रशने की प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने 28 नमबर 2020 को COVID-19 वैक्सीन के विकास और वी निर्माण प्रक्रिया की व्यक्तिकल रूप से समिक्षा करने के लिए कितने सुविधा के न्दरों का दोरा किया है तो देखे, प्रधानमंत्री मोदी ने 28 नॉमबर 2020 को COVID-19 वैक्सीन के विकास और वी निर्मान प्रक्रिया की व्यक्तिकत रूप से समिख्षा करने के लिए कुल तीन सुविधा केंद्रों का दोरा किया, यह पहले सुविधा केंद्रों इसमें जो आपका है, यह आपका है अगर आप वीडियो को लाइक करना भूल गया है, तो तुरंद लाइक कर दिए, फिर आगे बढ़ते हैं देखे, पहला पर उसनाब के लिए कि असीमा अखिल भारती पीठा सीन अधिकारी सम्मेलन कहां पर आजित किया गया बताईए और दूसरा की हाली में किसे अमेरिका के विदेश मंत्री के रूप में निक्तिया गया बताईए और तीसरा की अमेरिका के नए विदेश मंत्री कौन बने अनसर बताईए चौथा की हाली में उत्तर प्रदिश के किस विज़ विद्धालिक के स्थापना का सताबी समारों बनाए गया बताईए और पांचमा की भारती राष्टी सरकारी संग्यारी की नेशनल कोपरेटी यूनियन आफ इंडिया का नया देश कौन चुन चुना गया है बताईए तो इसी के साथ आज के करेंट पर से समारों बता है कल फिर मिलेंगे कल के करेंट विडियो को लाइक और शेयर कर दीगा जो लोग नहीं है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो इसी के साथ चैनल जै वारत